भारत माता की भारत माता की मैं आज देश की हर माता को हर बहन को हर बेटी को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ कल और पर्षों 20 और 21 सितंबर को हम सब ने एक नया इतिहास बनते देखा है और हम सबका सवभाग्य है कि इतिहास बनाने का आउसर कोटी कोटी जनों ने हमें दिया है आने वाली अनेकों पीडियों तक इस निर्णय की चर्चा होगी इस दिवस की चर्चा होगी मैं पुरे देश को नारी शक्ती बंदन अधिरियम समसत के दोनों सदोनों में और भारी बहुमत से और राजसभा में तो सर्वसमती से पास होने की बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ पार्टी के रास्ति अध्यक्ष्य श्रीजीपी नद्दा जी अन्य सभी वरिष्ट साथी और आज मैं देश की माताओं बेहनों को भी यहां दूर से प्रणाम करता हूँ कभी कभी किसी निर्णे में देश के भागे को बदलने की चमता होती है और आज हम सभी ऐसे ही एक निर्णे के साक्षी बने हैं संसत के दोनों सदनों द्वारा नारी शक्ती बंदन अधिनियम रिकॉर्ड मतों से पारित किया जा चुका है जिस बात को देश को पिछले कई दसकों से इंतजार था वो सपना अब सच हुआ है यह पुरे देश के लिए बहुत ही खास समय है यह भाजपा के हर एक कारकरता के लिए भी बेहत खास दीन है आज हर नारी का आत्म विश्वास हर नारी का आत्म विश्वास आस्मान छू रहा है पुरे देश की माताए बहने और बेटिया आज खुशी मना रही है हम सब को आशिरवाद दे रही है साथियों कोटी कोटी माताओं बहनों के सपने को पूरा करने का सवभाग्या हमारी भाजपा सरकार को मिला है और इसलिए राष्ट को सर्वप्रथम मान कर चलने वाली पार्टी के रूपे भाजपा कार करता के रूपे मैं एक जिम्मेदार नागरिक के रूपे ये हमारे लिए बहुत बड़ा दीन होनों का गरवा नुभव कर रहे हैं नारी शक्ती बंदन अधिनियम ये कोई सामान्य कानून नहीं है ये नए भारत की नई लोगतां तरीक प्रतिवद्दता का उद्गोश है ये अमरित कान में सबका प्रयास से विक्सित भारत के निर्वार के तरफ बहुत बड़ा बहुत मजबुत कदम है महिलाओं का जीवन स्तर सुधारने के लिए क्वालिटी आफ लाइप बहतर करने के लिए विमेन लेट डेवलमेंट का नया यूग देश में लाने की जो गारंटी जो गारंटी मोदी ने दी थी ये उसका प्रत्यक्ष प्रमाण है मेरे देश की हर माता बहन और बेटी को नारी शक्ती बंदन अधिनियम के लिए मैं फिर से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं मेरे परिवार जरो लोग तंत्र में महिलाओं के लिए इस कानून से बीजेपी महिलाओं की भागिदारी से के लिए तीन दसक से प्रयास कर रही थी यह हमारा कमिट्मेंट था और आज हमने उसे पूरा कर दिया है महिला आरक्षान सुनिशित करने वाले इस कानून की रह में तरह तरह की बाधाएं थी दसकों पुराने अडंगे थे लेकिन जब नियत पवित्र होती है प्रयासों में पारदर्शिता होती है तो परेशानियों को पार करके भी परिणाम लाती है यह भी अपने आप में एक रिकॉर्ड है कि इस कानून को सदन में इतना व्यापक समर्थन मिला नए संसत भवन में पक्ष विपस्की सीमाओं से उपर उठकर करीब करीब सब ने इसके पक्ष में वोट दिया मैं इसके लिए सभी राजनितिक दलों का और सभी सांसत साथियों का भी अभिनंदन करता हूं मेरे परिवार जनों भारत को विक्सित बनाने के लिए आज भारत की नारी शक्ति को खुला आस्मान देने का ये आउसर है आदेश माताओं बेहनों बेटियों के सामने आने वाली हर अर्टन को दूर कर रहा है इसी सोच के साथ बीते नव वर्षों में हमने माताओं बेहनों से जुड़ी हर बंदिशों को तोड़ने का प्रयास किया हमारी सरकार ने एक के बाद एक ऐसी योधनाई बनाई है ऐसे कारक्रम शुरू किये हैं जिससे हमारी बेहनों को सम्मान, सुविदा, सुरक्षा और समुरुद्धि का जीवन मिले हमने बेहनों बेटियों के जीवन चक्र से जुड़ी हर समस्या को दूर करने पर पहिए पूरी गंबीरता से ध्यान दिया है गर्भावस्ता के दौरान शिशू को पौश्टिक खाना मिले इसके लिए हमें मामने मात्रों बंदना योजना चलाई महलाओं के बैंक खाते में पैसे भेजने सुरू किये माता मृत्यू को रोकने के लिए नवजाद बच्चों की रच्छा के लिए हमने शिशू का जन्मा अस्पताल में ही कराने का बहुत बड़ा अभियान चलाया बेटी को कोख में ही नसमाप्त कर दिया जाए इसके लिए हमने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसे जना दोलन भी शुरू किये आज वर्षो बात देश में जनसंख्या के आधार पर महिला पुरुष के अनुपात में सुधार आया है इसी तरह सवचालय न होने की वज़े से बेटी या स्कूल न छोड़े इसके लिए हमने करोडो सवचालय बनाए बेटी की सिख्षा जारी रहे इसके लिए हमने सुकन्या समृत्धी योजना में ज्यादा ब्याज का प्रावधान किया बेटी को रसोई में लकडी का धुवा ना सहना पड़े इसके लिए उजवला का गैस कनेक्शन दिया बेटी को पानी के इंतजाम में परेशान होना न पड़े इसके लिए हमने हर गर पाइप से पानी देने की योजना शुरू कि मेरे परिवार जनों हर माबाप का सपना होता है कि उसकी प्यारी बेटी बिना बाधा के जीवन बिताए जीवन में आगे बड़े एक परिवार के सदस्य की तरह हमारी सरकार ने बेटी के हर सुक की चिंता की है हर बाधा दूर करने की कोशिश की है बेटी को अंधरे में न रहना पड़े इसके लिए हमने सवभागिय योजना से मुप्त बिजली कनेक्शन दिया बेटी पैसे की कमी की वज़े से अपनी बिमारी छिपाए नहीं इसलिए हमने उसे पांच लाख रुपिय तक के मुप्त इलाज की सुविदा दी बेटी की या घर की संपति पर भी अधिकार हो इसके लिए पीएम आवास के घरों में उसे संयुक्त भागिदारी थी गुरुहिणी को अपनी बचत अनाच के डिब्बे में ना रखनी पड़े इसके लिए जंधन योजना के तहर करोडों महिलाओं के बैंक खाते खोडे मेरे परिबार जनो बेटी रोजगार कर सके स्वारोजगार कर सके इसके लिए हमने बीना गारंटी मांगे लोन देने वाली मुद्रा योजना शुरू की वो मां बनने के बाद भी अपनी नोकरी जारी रख सके इसके लिए हमने मात रुत्व अवकास में वृद्धी की बेटी अगर साइनी स्कुल जाना चाहती है तो उसके लिए हमने साइनी स्कुल के द्वार खोल दिये बेटी अगर सेना में अपसर बनना चाहती है तो हमने तीनों से नाओ में बेटियों के लिए नए रास्ते बना दिये गाओं की बेहनों को कमाई के आउसर मिले इसके लिए हमने नव करोड से जादा बेहनों तक सेल्फ हेल्फ गृरूप का विस्तार किया और उन्हें मिनने वाली सहायता को भी बढ़ाया इस साल लाल के लिए से मैंने देश में दो करोड लगपती दीजी बनाने और सेल्फ हेल्फ गृरूप की महलाओं को ड्रोम देने की योजना का भी अलान किया है साथियों सामाजिक स्तर पर भी तीन तलाग जैसी जिन कुर्टियों के कारण महलाओं पर अत्याचार होते थे हमने कानून बना कर उने रोका है हमारी करोडों मुस्लिम बहरों को आज तीन तलाग की अमानवियक कर प्रथा से सुरक्षा मिली है वो महलाएं भी अब अपने अधिकारों के लिए आगे आ रही है मेरे प्यारे परिवारजन महला आरक्षन के लिए इतने दसकों से कोशिश तो हो रही थी लेकिन मैं आप से जानना चाहता हूँ तीन तीन दसकों से बात हो रही थी नहीं हो पा रहा था आज ये संभव हुआ है मैं जराप से पूछना चाहता हूँ ये संभव कैसे हो पाया ये कैसे संभव हो पाया ये कैसे संभव हो पाया कैसे संभव हो पाया अब मैं मैं आपके जवाब को जड़ा ठीक करता हूँ यह मोदी ने नहीं यह आप ने किया है करोडो देश वाचियों ने किया है और यह कैसे किया है उसका एक सबसे बड़ा कारण है देश की जनता ने देश के मतदाताओं ने विशेश करके मेरी माताओ बहनों ने वोट दे करके एक पूर्ण बहमत वाली मजबूत और फिर बनाई और उसी का कारण है आपने जो सरकार को मजबूती दी आपने जो सरकार को बहमत दिया उसी की ताकत है कि आज ये सरकार फैंसले भी ले पा रही है और संसद में जाकर के तीस साल से लटके हुए काम को भी पूरा कर पा रही है और इसलिए सफने कि दोनों सदनों में स्थिफक कार से पास होना इस बात का साच्ची है कि पूर्न अबहमर्वाली स्थी सरकार होती है कि तो देश कैसे बड़े फैसले लेता है कैसे पड़ावों को पार करता है जब देश में पूर्ण बहनमवारी सरकार आई तो इतना बड़ा काम हो पाया हमने महिला हित में हर्टर पर फैसले लिए किसी के राजनितिक स्वार्थ को महिला आरक्षन के सामने दिवार नहीं बनने दिया जब कि इससे पहले जब भी ये बिल संसद में आये लीपापूती हुई सिरब नामदर्थ कराएगी ये निष्ठा पुर्वक कभी प्रयास नहीं हुआ और बबार हुई हंगाबा हुआ नारी का अप्मान करने का भी प्रयास किया गया मैं तो कल भी सबने वोड तो दिया लेकिन कुछ लोगों कि इस वीचे तकलिप थी कि नारी शक्ति बंदना शब्द क्यों लाए हो क्या इस देश की नारी को बंदन करना चाहिए का नहीं करना चाहिए क्या माताओं बेहनों को प्रणाम करना चाहिए क्या माताओं बेहनों का गवरव सम्मान बनाना चाहिए क्या हम पुरुशों को इतना हंकार आजाए हमारी राजरिती की विचारधारव इतना हंकर आ जाए कि हम नारी शक्ति की बंदना शब्द का प्रवोक करें तो भी किसी के पेट में चुहे डोड़ने लग जाए अब भुम्मत की स्थीर सरकार है तो महिला आरक्षनबील नारी शक्ति मंदन अधिनियम एक सच्चाई बन गया है इस कानून ने फिर साबित किया है कि देश को आगे ले जाने के लिए इस कानून ने सिद्ध कर दिया है देश को आगे ले जाने के लिए पूर्णा बहुमत वाली सरकार मजबूत सरकार निरनायक सरकार ये बहुत ही आवश्यक है मेरे परिवार जनों मैं लगातार महलाओं को आगे बढ़ाने की बात करता हूं उनके विकास को केंदर में रखकर नित्यों की बात करता हूं ऐसा इसलिए क्योंकि मैंने महिलाओं के नित्रुत्व को उनके सामर्थ को उनकी रिजल्ट देने की काबिलियत को देखा है मैं वर्षों तक गुजरात में मुख्यमंत्री रहा मेरे अपने अनुपव है कि जब मात्रु शक्ति को काम मिलता है तो कैसे परणाम देती है हमने गुजरात में सम्रज ग्राम की योजना बनाई थे और उसके एक विश्यस्ता थी कि जहां पर गाउं के प्रधान के रुप में महिला के लिए आरक्षन है वो सीट रिजर्व है अगर उस गाउं के सब लोग मिल करके निर्विरोध में उसको चुनते हैं और सभी पूरुस अपने आपको विड्रो करके सारे मेंबर महिला हंडेट परसंट महिला मेंबर उनको मैं समरस ग्राम पंचायत कहता था और गुजरात में हज्जारों ऐसी पंचायते बनी थी जिसमें एक भी पूरुस सदस्से नहीं था शद प्रतीशद महिला सदस्से थी और उत्तम से उत्तम विकास के काम उन्होंने करके दिखाया था साथियों महिलाओं की शक्ति उनकी सोच क्या होती है इसके मेरे पास अनेक उदारण है गुजरात पर तो मैंने बार बार इस सामर्थ को देखा था मुझे मैं नया नया मुख्यमंतरी बना था तो एक गाउं की महिलाओं ने मेरा समय मांगा वो गाउं के चुने हुए लोग थे तो बोले सब महिलाएं मिलना चाहती है तो मैंने कहा भई मैं नया था अभी तो मुझे इच्छे महिने भी नहीं हुए थे तो मैंने का काम क्या आप ग्रामिन विकास मंत्राले को मिलिये फलाने को मिलिये नहीं बोले जाब उनका दागर है वो आपको मिलना चाहते है वो गाउं की माता है बहने थी मैंने का अच्छा भई एक दिन बुला लेना मैं मिलूंगा वो मिलने आई आट-दस महिल आए थी और उसमें सबसे ज़्य लिखी जो बहन थी वो साथ साथ भी आट-वी कर्षा तक पड़ी लिखी तो मिलने आई बोले हमारे गाउं ने ताई किया है कि एक भी पूरुस मेंबर नहीं होगा सबकी सब महिला बेंबर होगी और इस बार गाउं की प्रधान भी महिला होगी तो मैंने उनको पूछा आपकी क्या पेक्षा है और आप क्या करना चाहती है कि साथ भी आठ भी कख्षा पड़ी लिखी वो गाउं की प्रधान महिला और बाकी मेंबर तो उससे भी कम पड़े लिखे थे वह आट-दस बहने आई थी गाउं की बहने थी पहली बार गांधी नगर देखा था उन्हो करनता हूँ सारवजनिक जीवन में काम करने वाले हम सब के लिए प्रेणा है उस बहन ने मुझे कहा कि मेरी एक इच्छा है हमें पांच साल मिले हैं हम पांच साल में ऐसा कुछ करना चाहते हैं कि हमारे गाउं में एक भी व्यक्ति गरीब न रहे कि आप कल्पना कर सकते हैं क्या द्रश्टिकोंड होगा उनका और सच्पे ट्रांस्फर्मेशन का कहां आधार होता है यह उनको मालूम यह सामर्ते और सोच हमारी माताओं बेहनों के गाउं में बैटी बेहनों को भी होता है ताथ क्यों महिलाओं में सकारात्पक अधनों के बहतर से बहतर इस्तमाल की दुजर्शिता हमें हर जगह पे मिलती है परिवार में तो डगर डगर पे नजर आता है अभी कुछ दिन पहले मैं मत्यपदेश गया था तो वहां सहडोल के पास एक आधिवासी गाउं में गया तो समी आधिवासी बेहनों को बुलाय लेकिन विशेशता है थी कि उसमें सो से जादा लगपती दीदी आई थी आधिवासी बेटियां लगपती दीदी तो मैंने उनसे संभात किया एक बहन ने जो मुझे बताया वह वाकई हमारे हम सोच सकते हैं कि उनका सामर्थ कितना है वह आधिवासी बेटी जो कहती है मैं लगपती दी दीदी हूं मैं आज विमेंस सेल फेल गुरुप के द्वारा यह काम करके इतना इतना कमाती हो तो मैंने पूछा इतना पैसा कमाने लगी तो करती क्या हो एक आधिवासी महला मुझे कह रही है यह दिल्ली की महलाओं के लिए भी आस्षे होगा वो कहती है कि मे मेरे पती साइकल पर जाते थे काम करने के लिए रोजगार डूनने के लिए साइकल पर जाते थे मैं लगपती दीदी बन गई तो मैं उनके लिए स्कूटी ले आई देखिये आत्म विश्वास वो कह रहे है मैं मेरे पती के लिए स्कूटी ले आई फिर बोले मुझे पता चला कि मुझे बैंक से लोन मिल सकती है, तो मैंने सोचा कि मैं लोन से ट्रेक्टर ले लू, बोले मैंने लोन से ट्रेक्टर लिया और मेरे पती को स्कूटी लेकर के मैंने उनको बढ़ले में ट्रेक्टर दे दिया, और मेरे पती ट्रेक्टर लेकर के अगरवगल के गाउं में खेती के लिए लोगों की सेवा के लिए जाते और कमाई करते हैं और बोले अब तो मेरी सिती है कि मैं कुछी बहिनों में वो ट्रैक्टर की लोन भी वापिस कर दूँगी याने एक मेरी आधिवासी बहन लगपती दिदी की क्या विजन होता है कल्पना होती है अभी एक दो मे मेंने पहले में उनसे बात करके आया सात्यों मुझे कहना यह यह है कि नारी शक्ति मंदन अधिनियम देश के भाग्यों को बदलने का काम करेगा और उसके पीछे मेरा जो यह अनुभाव है इसके कान मेरा विश्वास अनेक गुना बढ़ गया है नारी जब कोई भी जिम्म संबालती है तो उस संकल्प को सिद्ध तक लिजाने के लिए वो जी जान से जुड़ जाती है इस कानून का सबसे बड़ा लाब यह होगा कि यह कानून देश की नारी शक्ति में बहुत बड़ा विश्वास पैदा करेगा देश के लिए काम करने का जजबा भारत को आगे बढ़ाने की जो शक्ति है वो कई गुना बढ़ जाएगी आप गुजरात के डेरी उद्यों को मैं बली बाती जानता हूं यह मूल वगेर इतने बड़े बड़े नाम सुनते हैं उसके मूल में सभी महलाएं हैं जो पशुपालन का काम करती है दूद के व्यापार का काम करत आज मल्टिलेशनल कंपनियों को टक्कर मारने वाला लिज्जत पापड यह हमारी नारी शक्ति का परिचे देता है एता हर राज्य में आपको मिलेगा उनका यह जो कौशल है सामर्थ है जो भंगवान ने उनको नैशरी गुन दिया हुआ है वे कभी भी खराब क्वालिटी को स्विकार नहीं करते हैं हो सके उतना अच्छा करना अच्छे डंग से करना यह सामर्थ होता है और यह शक्ति जब राष्ट निर्मान में सक्री होती है तब राष्ट कितना आगे बढ़ सकता है इसका हम अंदाज लगा सकते हैं महिलाओ कैसी कौशल का उनकी पर दोन को इस बिल का समर्धन करना पड़ा है अम आ लिजैरी यही लोग है जो पहले बिल फड़ा करते थे आज उनको बिल को समर्धन करना क्वा पड़ा क्यों कि देश बढ़ में पिले दस साल में महिला एक शक्ति बन करके उब्री है कि अरहमने सहनं संज में पहुंक ने देश में ऐसामर्थे जुता दिया ताकि iture अ summarALL करके हम सदन में खिए कि यह आपकी के सामर्थ पर भरोशा करके में गया था यह है और आपकी शक्ति ने रंग दिखा दिया कि सभी राजनीतिक दलों को इस काम में जुड़ना पड़ा कि मेरे परिवार जनो कि आज परिवार से लेकर पंचाय तक एकोनोमी से लेकर एजुकेशन और एंट्रप्रिनर्शिप तक हमारी बहन बेटिया हर शेत्र में अबुद्पुर्व काम कर रही है बारत को चांद तक पहुंचाने में महलाओं की बहुत बड़ी भूमिका रही है आज हमारे स्टार्ट अप्स हो सेल्फेट ग्रूप्स हो य देश ने संकल पर लिया है कि जब हम आजादी के सोवर्थ पुरे करें तब तक हम भारत को विक्षित बना करेके ही रहेंगे एक डेवलप कंट्री बना करके रहेंगे इसमें देश की जो आज आधी आवादी है उसकी सक्रिय भागिदारी और नित्रत्व के साथ सक्रिय भा तराबरी का हिस्सा ये इस सपने को साकार करने का बहुत बड़ा फोर्स बढ़ने वाला है मेरे परिवार जनो नयाओ और आदून एक संसद भवन और उसमें आधी आबादी का बढ़ता हुआ प्रतनी जित्व इन नई व्यवस्ताओं का सुत्रपात करेगा मुझे विश्वास है कि देश की नारी शक्ती नई और स्वस्त संसद ये परंपरों का भी स्रजन करेगी और इसी विश्वास के दाद आप सब इतनी बड़ी तादाज में आकर के मुझे आशिरवाद दिये भारत की संसद के इतने बड़े महतुपो निड़े को माता वो बहनों ने सबारा और मुझे खुसी तो तब हुई जब इसको प्रधान मंत्री आवास बिला है वो बहन मुझे आकर के आशिरवाद दे रही है जिसको उजवला का गैस बिला है वो जुग्गी जोपड़ी में जिनकी गुजरा कर चुकी बहन मुझे आशिरवाद दे रही है तम मेरा पक्का विश्वास और मजबूत हो जाता है और इसलिए मैं फिर एक बार आप सब को अनेक शुक्तामनाय देता हूँ ये द्यारी शक्ति बंदर अधिनियम उसको गाउं गाउं गरगर पहुंचाना हम सब का दाईत्व हैं और इस सामर्थ को और तेजी से आगे बढ़ाएं इसी एक अपेश्चा के जात सभी माता हो ब से नहीं दिलनी में गुजनी चाहिए भारत माता की हुऊहारत माता की भारत माता की भाथ माता की जो भात भाथ धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद माननिय प्रधान मंत्री जी हम पुन अभी नंदन करें कि उन्होंने हमारे आमंत्रन को स्विकार करें और हमारे बीच में वो पस्तित वे धन्यवाद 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 धन्यवाद